हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब मैं हूँ अर्शा कुकिंग सुकिंग विद अर्शा में आपका श्वागत है चलिए कीचन में चलते हैं यहां मैंनी साथ ब्रेड ले लिया है आप चाहो तो ज्यादा कम ले सकते हैं जितना लेना है और इसके साइड के कट कर देंगे यह सब कट करके हो गया है और इसे रख देंगे इसके हम बाद में कुछ आलो की पकोड़ी या कुछ भी ऐसे सुजी की पकोड़ी बनाएंगे तो इसमें डाल देंगे इसे बहुत अच्छा बनता है और इसे इस तरह से ले लेंगे 20 से कट कर लेंगे और इस तरह से चेचे तुकुड़ों में से कट कर देंगे कि यहां पर मैंने सारो को काट लिया सारे एक साथ में हो गए चुटे-चुटे टुकड़ों इस तरह से क्या दरेंगे इस पर लगा लेंगे इस तरह से हम इस पर बहुत ज्यादा ओएल लगाएंगे इस तरह से सारी तुकड़ों को रखे सिकेंगे क्या करेंगे इस तरह से पीछे की तरह भी सेक लेंगे बहुत इसे हमें नहीं जलाना है बस इसे हमें हलका हलका कड़क कर लेना है तो यह हो गया है कि चले बन कर दें आप हमें एक कढ़ाई ले ली है कर दो आप कर दो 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 झाल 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 मेरी रेसिपी बनके त्यार हो गई थोड़ा से से गार्निश कर देती हूं झाल